Gyanvapi में ASI Survey की मीडिया कवरेज नहीं होगी, ये कोर्ट का फैसला है। इस पर बड़ा फैसला कोर्ट ने दिया है। वाराणसी के बहुचर्चित Gyanvapi परिसर में ASI Survey को लेकर अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी ने बुधवार को जिला जज डॉक्टर अजय कृष्ण विश्वेश की अदालत का दरवाजा खटखटाया। कमेटी के आवेदन पर सुनवाई हुई। अधिवक्ताओं के मुताबिक अदालत ने दलीलें सुनी और मौखिक रूप से कहा कि ASI Survey को गोपनीय बनाए रखें। इसकी रिपोर्ट अदालत में जमा की जानी है, रिपोर्ट लीक नहीं होनी चाहिए। दोनों पक्ष अनावश्यक बयानबाजी से बचे। सर्वे में क्या मिला है और क्या दिखा है, इसे लेकर सोशल मीडिया पर भी भ्रम की स्थिति ना फैलाई जाए। इसके साथ ही अदालत ने पत्रावली को आदेश के रूप में जारी करते हुए भ्रामक सूचनाएं रोकने के लिए रोक लगा दी है। Gyanvapi में सर्वे के दौरान भ्रामक सूचनाओं को लेकर जिला जज ने आदेश जारी किया है। जज ने आदेश में कहा कि कवरेज को लेकर अदालत ने आदेश दिया है कि सर्वे के संबंध में औपचारिक सूचना के बगैर गलत प्रकार से समाचार के प्रकाशन पर विधि के अनुसार कार्रवाई की जा सकती है। साथ ही कहा कि ये भी कहा जा सकता है कि एएसआई वादी, प्रतिवादी और उनके अधिवक्ता, डीजीसी या कोई अन्य अधिकारी सर्वे के संबंध में किसी को ना कोई सूचना देंगे और ना कोई टिप्पणी करेंगे। कोर्ट के आदेश के बाद सुरक्षा एजेंसियां भी निगरानी में जुट गई हैं। मस्जिद कमेटी की ओर से कहा गया कि सर्वे को लेकर तथ्यों के विपरीत रिपोर्टिंग की जा रही है, इससे समाज में विद्वेष फैल रहा है। जिस स्थान का अभी सर्वे नहीं हुआ है उस स्थान को लेकर भी मीडिया गलत रिपोर्टिंग कर रहा है। वहीं हिंदू पक्ष की ओर से कहा गया है कि मीडिया अपना काम कर रहा है, जो रिपोर्ट दिखाई जा रही है वो पिछले सर्वे की है। मां श्रृंगार गौरी मुकदमे की वादिनी राखी सिंह के अधिवक्ता सौरभ तिवारी ने दलील दी कि भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों के तहत मीडिया को समाचार प्रकाशन की स्वतंत्रता है। अगर कोई त्रुटिपूर्ण खबर भी आ रही है तो उसे मीडिया सुधार ले रहा है। मां श्रृंगार गौरी मुकदमे के चार अन्य वादिनी सीता साहू, रेखा पाठक, मंजू व्यास और लक्ष्मी देवी के अधिवक्ता मदन मोहन यादव और सुभाष नंदन चतुर्वेदी ने कहा कि अदालत ने पक्षकारों के साथ ही मीडिया को भी संयम बरतने की सलाह दी है, राय दी है। मस्जिद कमेटी के अधिवक्ता मुमताज अहमद ने कहा कि अदालत ने अपना आदेश सुरक्षित रख लिया है। आदेश आने के बाद ही उसके संबंध में बता पाना संभव होगा। Gyanvapi में ASI Survey को रोकने के लिए अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी ने आवेदन दिया। कहा गया कि चार महिला याचिकाकर्ताओं ने आवेदन पर जिला जज ने 21 जुलाई को ASI Survey का आदेश दिया था। महिलावादियों की तरफ से सर्वे में आ रहे खर्च की फीस जमा नहीं की गई। बिना जमा बिना फीस जमा किए ही सर्वे किया जा रहा है, जो कानून के खिलाफ है। सर्वे के लिए एएसआई को रिट नहीं जारी की गई और ना ही लिखित रूप से सर्वे की जानकारी दी गई। जो सर्वे किया जा रहा है वो कानूनी प्रावधान की प्रक्रिया के विपरीत है। ऐसे में सामान्य नियम और सिविल प्रक्रिया संहिता के तहत दिए गए प्रावधानों का पालन किए बगैर जो सर्वे किया जा रहा है उसे रोका जाए। इस सर्वे पर महिलावादियों के अधिवक्ता की तरफ से आपत्ति जताई गई, साथ ही आपत्ति दाखिल करने के लिए समय मांगा गया। इस पर अदालत ने 17 अगस्त की तारीख तय की है। जिला जज की ही अदालत में राकेश सिंह की तरफ से दिए गए उस आवेदन पर भी सुनवाई हुई, जिसमें अंजुमन इंतजामिया मस्जिद की तरफ से आपत्ति दाखिल की गई। राकेश सिंह का आवेदन मुस्लिमों के नमाज पढ़ने से रोक के उद्देश्य से की गई है। सारे आरोप बेबुनियाद हैं और ये आवेदन खारिज करने वाले योग्य हैं। इस पर राकेश सिंह के अधिवक्ताओं मान बहादुर सिंह और सौरभ तिवारी ने प्रति आपत्ति दाखिल करने के लिए समय की मांग की। अदालत ने सुनवाई के लिए 17 अगस्त की तारीख तय की है। अदालत ने सुनवाई के दौरान Gyanvapi से जुड़े एक अन्य मामले में अधिवक्ता रमेश उपाध्याय ने अधिवक्ता सर्वे के दौरान मिले कथित शिवलिंग के दर्शन पूजन राग भोग के वाद पर कहा कि सभी पक्ष की आपत्ति आ गई है। इस मामले में सुनवाई के बाद आदेश जारी किए जाने का अनुरोध किया गया। सुनवाई के दौरान अंजुमन इंतजामिया की तरफ से मुमताज अहमद, रईस अहमद खान, तौहीद खान, मेराजुद्दीन सिद्दीकी, अखलाक अहमद और हिंदू पक्ष के चार महिला वादियों की ओर से सुभाष नंदन चतुर्वेदी, दीपक सिंह, पवन पाठक, मदन मोहन यादव, भारत सरकार के स्टैंडिंग काउंसिल अमित श्रीवास्तव के साथ ही राकेश सिंह के पैरोकार जितेंद्र सिंह बिसेन कोर्ट में मौजूद रहे।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।